Hello friends, very good morning everyone. स्वागत है आप सभी लोग का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल adda247 पे। दोस्तों जहां पे हम लोग आज जुड़े हैं banking complete course, complete banking course में दोस्तों आज हम लोग का डे नंबर 11 है, जहां पे हम लोग दोस्तों आज ages की शुरुआत करने वाले हैं और ages के कुछ बहुत ज़बरदस्त कंसेप्ट का डिस्कशन करने के साथ मैं आप लोग को बताने वाला हूं मैं सुपर ट्रिक्स जो कि एज के सवालों को बनाएंगे आसान, right. So very very good morning, good morning and good morning everyone. दोस्तों आज का मोटिवेशन कोट काफ़ी शानदार है, मतलब आप सभी लोग को मजा आने वाला है, इतना शानदार मतलब शायरी है एक छोटी सी, है ना। तो प्लीज़ एक गुजारिश करेंगे आप सभी लोगों से कि फटाफट से इस पर्टिकुलर सेशन की लिंक को शेयर किया जाए मैक्सिमम, जहां कहीं भी आप लोग रीच हो, व्हाट्सएप हो, टेलीग्राम हो, फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, जहां कहीं भी आप लोग इस पर्टिकुलर सेशन को शेयर कर सकते हैं। आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश रहेगी कि प्लीज़ फटाफट से इस पर्टिकुलर सेशन की लिंक को कॉपी किया जाए और शेयर करना स्टार्ट किया जाए, because दोस्तों आज हम लोग एज पे, मतलब अब आज के बाद हम लोग को एज के सवाल नहीं करेंगे परेशान, because आज हम बनाएंगे उनको आसान। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों आज के बहुत ही अ, शानदार मोटिवेशन कोट से। मतलब मुझे हंसी भी आ रही है क्योंकि बहुत ही अच्छा सा एक कोट है आप लोग के लिए। दोस्तों आज का कोट है कि अगर आपको सक्सेस पानी है, बात को ध्यान रखिएगा, आपको सक्सेस पानी है तो एक ही मंत्र पढ़ना, I am not interested in बाबू सोना but I am interested in successful होना। तो बस इतना ही बोलूंगा कि थोड़ा सा कुछ दिन के लिए बाबू खाना खाए या बाबू खाना ना खाए उससे मतलब नहीं है, हमें सक्सेसफुल बनना है तो कुछ दिन के लिए हमें त्याग देना पड़ेगा और शायद त्याग करने के बाद कुछ बेहतर चीज़ मिले हमें, है ना। तो बस इतना ही बोलूँगा आज के मोटिवेशन कोट, आज की जो आप लोगों के लिए मतलब मोटिवेशन लाइन है, है ना, मोटिवेशन शायरी है, वो ये है दोस्तों कि I am not interested in बाबू सोना but I am interested in successful होना, है ना। दोस्तों, अ, सक्सेसफुल होंगे हम लोग, है ना, हम बिल्कुल डेफिनेटली एक दिन कामयाब होंगे। जो हमारा सफ़र जो चल रहा है ये, इस सफ़र में हम लोग बहुत मेहनत कर रहे हैं, हर एक चीज़ को कर रहे हैं, इनपुट डाल रहे हैं अपने, तो इसका आउटपुट तो निकलेगा ही निकलेगा। एग्जाम दोस्तों लगा हुआ है आप सभी लोगों का, नवंबर, मिड ऑफ नवंबर में एग्जाम लगा है, तब तक ये कोर्स पूरा पूरा आपका हो जाएगा। और इसके अलावा हम लोग कुछ एडिशनल चीज़ें भी करेंगे आप लोग के लिए, चिंता मत कीजिए, है ना। बस ये मेंस का एग्जाम खत्म हो जाए, क्योंकि कल है मेंस का एग्जाम, तो भाई आप सभी लोग को मेंस के एग्जाम के लिए भी ऑल द बेस्ट, और फिर बेहतर करेंगे, शानदार करेंगे, चिंता मत कीजिए, है ना। तो शुरुआत करेंगे इसी मोटिवेशन <laughs> कोट के साथ में। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी काफ़ी हंस रहे होंगे, है ना। तो इसको आज स्क्रीनशॉट ले लो, इसका अपने अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे लगाना है ना, अपने अपने व्हाट्सएप के स्टोरीज पे लगाइएगा, अपने अपने इंस्टाग्राम के स्टोरीज पे लगाइएगा, इसको वायरल कीजिएगा। मतलब बहुत ढूंढे हैं बहुत टाइम, है ना, इसको मतलब सर्च किए हम इसको। तो प्लीज इसको जो है ले लो स्क्रीनशॉट और हर जगह व्हाट्सएप पे लगा देना, ठीक है। चलिए तो खैर अपने मेन मुद्दे पे आते हैं। जितने भी लोग यहाँ पे नए जुड़े प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपके पास मेरी क्लास का वीडियो, इवन सबकी क्लास का वीडियो जो है वो ऑन टाइम पहुंच सके। तो प्लीज सब्सक्राइब कर, कर लेने का और बेल आइकन प्रेस कर देने का। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। दोस्तों ये एसबीआई क्लर्क मेंस का बैच है। थैंक यू सो मच, आपने बहुत शानदार रिस्पॉन्स दिया है। कल मेरी क्लास हुई सेवन टू एट थर्टी, मैंने बहुत शानदार तरीके से अर्थमेटिक पढ़ाया। मौका भी आपके पास है, अगर आपको लग रहा है कि हाँ मुझे एसबीआई क्लर्क मेंस का बैच चाहिए, डेफिनेटली आप इस बैच में एनरोल कर सकते हैं। कोड है वाई वन सेवन सिक्स, इस कोड के जरिए आप लोग को मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है, इस particular complete SBI clerk mains के बैच में। दोस्तों डबल वैलिडिटी अभी चल रही है आप लोग के लिए, है ना, आज ही है ये केवल बारह बजे तक शायद। जो जितने भी लोग अभी तक नहीं परचेस कर पाए और अगर अपना मन बना रहे हो बैंक महापैक लेने का तो आप ले सकते हैं, बिकॉज बैंक महापैक में सब कुछ है, है ना। डबल वैलिडिटी है, बैंक महापैक पे कोड लगाइएगा वाई वन सेवन सिक्स और बैंक महापैक पे छः पे छः महीने फ्री, बारह पे बारह महीने फ्री मिल जाएंगे आप लोग को। अड्डा के महापैक पे छः पे छः महीने फ्री, बारह पे बारह महीने फ्री मिल जाएंगे। तो डबल वैलिडिटी आ जाए, जरूर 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 लाभ उठाइए डबल वैलिडिटी का ऑन बैंक ऑन adda247 dot com. एक और बात दोस्तों, बुक्स पे आप लोग को मिलने वाला है फ्लैट 83% का डिस्काउंट। जो लोग हार्ड कॉपी चाहते थे कि भाई मुझे हार्ड कॉपी चाहिए, हार्ड कॉपी चाहिए, हार्ड कॉपी चाहिए, तो बुक्स जो मैंने आपको बताई थी ना एस क्वांट वाली बुक, तो इसको दोस्तों आज परचेस कर सकते हैं। बहुत नॉमिनल से प्राइस में आप लोग को Y one seven six S code से जो है बुक मिल जाएगी सिक्स एट्टी रुपीज की। तीन बुक मिलेंगी, एस क्वांट, एस रीजनिंग और एस इंग्लिश, है ना। एस क्वांट, एस इंग्लिश और एस रीजनिंग आपको तीन बुक मिलेंगी। ये डीआई की है और अगर आप ये कंबाइन करते हैं तो आप बैंक सुप्रीम ले सकते हैं, जिसमें थर्ड एडिशन की बुक है। यहाँ पे आठ किताबें हैं, तो ये लमसम बारह सौ रुपए की पड़ेगी। कोड है वाई वन सेवन सिक्स एस। तो बुक ले लेना अगर आप लोग लेना चाहते हैं कि बुक लेनी थी, बुक लेनी थी तो बुक जरूर ले लो, बिकॉज आज दोस्तों बुक पे flash sale Y one seven six S code के जरिए आप लोग को 83% का डिस्काउंट मिलेगा बुक्स पे। हार्ड कॉपी है, सेवन टू एट वर्किंग डेज में आप तक, आपके घर तक बुक जो है वो पहुंच जाएगी। सेवन टू एट वर्किंग डेज में आपके पास बुक जो है वो पहुंच जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आज हम लोग का डे नंबर 11 है, जहां पे हम लोग आज डिस्कशन करने वाले हैं ये पूरे पूरे 15 एग्जाम। एनआईसीएल का एग्जाम भी हम लोग यहाँ पे कवर करने वाले हैं, मैंने आपको बताया है। एनआईएसीएल का एग्जाम भी यहाँ पे हम लोग कवर करेंगे, है ना, सारे एग्जाम्स कवर करेंगे आप लोग के। तो ये सारे के सारे सारे एग्जाम्स आपके कवर होने वाले हैं। और अगर बात करें, ये हमारा 65 डेज का जो स्टडी प्लान है, इसमें 10 क्लास हो गई दोस्तों, आज 11वीं क्लास है। यहाँ पे हम लोग एज डिस्कस कर रहे हैं और कल डिस्कस करेंगे पार्टनरशिप, है ना। आज एज डिस्कस कर रहे हैं, कल करेंगे पार्टनरशिप, ताकि हमारा एक क्रम बन जाए पूरा पूरा, ठीक है। सारा का सारा पूरा ये स्टडी प्लान है, ये इसके अकॉर्डिंग चलेंगे हम लोग, है ना। चलिए तो देखो बेसिकली ages है क्या यार, बात को समझिएगा। अब आते हैं मुद्दे पे हम लोग यहाँ पे। तो ages का मतलब कहीं ना कहीं ये रेशियो का एक और एप्लीकेशन है। मतलब रेशियो ना बहुत बड़ा सा पेड़ है जिसकी हर टहनी पे अलग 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 टॉपिक है, है ना। रेशियो जो एक बहुत बड़ा सा पेड़ है, मतलब बरगद, बरगद का पेड़ है बहुत बड़ा सा, जिससे अलग अलग टहनी पे अलग अलग टॉपिक है। एक टहनी निकल गई ages की, एक निकली पार्टनरशिप की, एक निकली टाइम एंड वर्क की, एक निकली हमारी प्रॉफिट लॉस की, एस आई सी आई की, ठीक है, एवरेज की। मतलब रेशियो कहीं खप-, खत्म नहीं होने वाला, आपको हर पल रेशियो जो है हेल्प करने वाला है आपके एग्जाम के दौरान, है ना।
एक बहुत बड़ा सा पेड़ है रेशियो, जिसकी अलग अलग टहनी का अलग अलग टॉपिक है, है ना। चलिए तो शुरू करते हैं कंसेप्ट का डिस्कशन करना। तो सबसे पहले कुछ चीजें मैं आपको बताना चाहूंगा, तो आप लोग को लगता है आता भी होगा। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं एक नाम लेता हूँ, अमनदीप सिंह का नाम लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है। मैंने एक नाम लिया, अमनदीप सिंह का नाम लिया यहाँ पे, इन्हीं का एग्जाम्पल लेते हैं आज, है ना, आज इन्हीं को पकड़ेंगे अच्छे से। मान लो अमनदीप सिंह जो है अभी, मान लो अमनदीप सिंह जो है अभी 25 साल के हैं, ठीक है। अमनदीप सिंह जो है अभी 25 साल के हैं, तो 5 इयर्स एगो की बात करें तो कितना हो जाएगा? अगर मैं बात करूं 5 इयर्स एगो, तो 5 साल पहले की एज इनकी कितनी हो जाएगी आप लोग की? 20 साल हो जाएगी। क्योंकि बच्चे को कंफ्यूजन होता है भाई कि सर 5 साल पहले क्या करते हैं और 5 साल बाद में क्या करते हैं, तो 5 साल पहले में माइनस करते हैं। और अगर मैं बोलूं आपसे 5 साल हेंस, मतलब 5 साल बाद, क्योंकि बच्चों को नहीं पता होता हेंस का मतलब क्या होता है, तो हेंस में आप 5 साल जोड़ेंगे तो यहाँ आ जाएगा 30 ईयर्स। बोलो हाँ या ना, हो जाएगा? बोलो हाँ या ना। 5 साल पहले 20 साल, आज है 25 साल, और 5 साल बाद हो जाएंगे 30 साल। तो बाद में अगर बोले आपसे तो आपको 5 ऐड करना है, और अगर आपसे 5 साल पहले पूछता है तो आपको 5 साल माइनस करना है, दैट्स इट, इनफ। तो अगर मैं देखूं आपसे बोला गया 5 साल पहले और 5 साल बाद का जो डिफरेंस यहाँ पे दिख रहा है वो यहाँ पे दिख रहा है आप लोग को 10 साल का। तो एक बात ध्यान रखिएगा, 5 साल पहले और 5 साल बाद, 5 साल पहले 5 साल बाद जब कभी अपोजिट डिफरेंस दे रखा हो पहले और बाद का, तो हमेशा ऐड करते हैं, मतलब एगो दे रखा हो और हेंस दे रखा हो तो हमेशा ए ऐड होता है, ध्यान रखना। 5 साल पहले 5 साल बाद मतलब डिफरेंस जो आएगा वो आएगा 10 साल का। महापैक कहां से ले दीपक? महापैक Adda247 के एप्लीकेशन से परचेज करो, कोड लगाना वाई वन सेवन सिक्स, डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। चलो ये हो गया। अब अगर मैं आपसे बोलूं कि 10 साल बाद कितना होगा, अगर मैं बोलूं 10 साल बाद एज कितनी हो जाएगी अमनदीप सिंह की, तो अगर अभी 25 साल दे रखी है तो 10 साल बाद कितना हो जाएगा 35। अगर अभी 25 ईयर्स है अमनदीप सिंह की तो 10 साल बाद कितना हो जाएगा 35। बोलो हाँ या ना। तो 5 साल बाद और 10 साल बाद जो डिफरेंस आएगा एज का वो यहां पे आपको 5 साल देखने को मिला है ना। तो 5 ईयर हेंस, मतलब हेंस हेंस बोला गया तो डिफरेंस निकालते हैं, एगो एगो बोला गया तो भी डिफरेंस निकालोगे, ठीक है। और अगर हेंस और एगो बोला गया तो ऐड करते, मतलब अपोजिट में हमेशा आप लोग ईयर्स को ऐड करोगे, इस बात को ध्यान रखिएगा। हाँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है ना अड्डा की आपका, वहां से ले सकते हैं, बट कोड ध्यान लगाना वाई वन सेवन सिक्स लगा लेना कोड, है ना, तो ही डिस्काउंट मिलेगा और कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। चलो।
बताओ यहाँ तक क्लियर है यस और नो? ठीक है, आओ एक और कंसेप्ट पे डिस्कस करते हैं, एक और कंसेप्ट को डील करते हैं, एक और दो लोग का नाम और लेंगे, ठीक है, दो लोग का और नाम लेंगे। जैसे कि एक तो आपके सिड सर हो गए हैं, जिसको आप लोग क्या बोलते हो, सिड ब्रो बोलते हो, ध्यान से, है ना। तो आपके सिड सर हो गए, और एक का नाम लेते हैं यहाँ पे हम कीर्ति अग्रवाल। चलो ठीक है, नाम लिया हमने कीर्ति अग्रवाल का। मान लो अभी सिड सर जो हैं मतलब कितने साल के हैं, 26 साल के, और कीर्ति अग्रवाल मान लो जो है वो 28 साल की हैं फॉर एग्जाम्पल। अरे नहीं 28 साल नहीं, चलो 32 साल मान लो, कोई दिक्कत नहीं है, तुम लोग खुश रहो यार, बस 32 ईयर्स मान लो, खुश रहो बस तुम लोग, नाराज मत हो यार, है ना। तो सिड सर जो है 26 साल के और कीर्ति अग्रवाल जो है 32 साल की हैं। अच्छा अभी भी नाराज हो रहे हो, कोई बात नहीं यार भाई, 42 ईयर्स मान लो, सही एक्चुअल एज लिख रहे हैं, ठीक है, अब अब मत चिल्लाना, ठीक है, अब मत परेशान होना, 42 ईयर्स, ठीक है। तो अगर मैं एज का डिफरेंस निकालूं, अब मत बोलना कि सर नहीं गलत है, है? अगर मैं यहाँ पे एज का डिफरेंस निकालूं, यहाँ पे बात को समझिएगा, तो एज का डिफरेंस कितना आ रहा है यहाँ पे, 42 में से 26 जाएगा तो कितना डिफरेंस आएगा, 12 में से जाएगा 6, मतलब 16 साल का डिफरेंस आएगा। बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना, ठीक है। अब अगर मैं आप लोगों से बोलूं 5 इयर्स एगो, अगर मैं आप लोगों से बोलूं 5 इयर्स एगो तो एज कितना हो जाएगा, 21 इयर्स हो जाएगा, और यहाँ पे कितना हो जाएगा आप लोग का, 5 साल माइनस करूंगा तो हो जाएगा 37 इयर्स हो जाएगा। तो डिफरेंस निकालोगे तब भी कितना आएगा, 16 साल आएगा। अगर मैं 5 ईयर हेंस बोलूं, अगर मैं 5 ईयर्स हेंस बोलूं तो 26 प्लस 5 हो जाएगा 31 ईयर्स, और 16, सॉरी 42 प्लस 5 हो जाएगा कितना, 47 ईयर्स। अभी भी आप डिफरेंस निकालोगे तो 16 साल का डिफरेंस आ रहा है, ठीक है। चलो तो 16 साल, 16 साल, 16 साल, तो आपने देखा यहाँ पे क्या कि ages का डिफरेंस सेम है, दिल पे मत लेना, मजाक कर रहे हैं यार। ages का डिफरेंस सेम है, मतलब कहने का ये है कि अगर हम आज का डिफरेंस देखें, हम 4 साल बाद का डिफरेंस देखें, हम 5 साल पहले का डिफरेंस देखें, तो हर साल डिफरेंस हमेशा क्या रहेगा, सेम रहेगा। बोलो यस और नो। चलो अरे यार ठीक है, तुम लोग थोड़ा सा ऐसे मैंने एग्जाम्पल ले लिया, तुम लोग तो बिल्कुल गलत बात है ये, है ना। तो क्लियर हो गया यहाँ तक, बोलो ये कंसेप्ट क्लियर हो गया, मतलब एज का डिफरेंस ऑलवेज रिमेन सेम, है ना, <laughs> एज का डिफरेंस ऑलवेज रिमेन सेम। एक कंसेप्ट और देख लो जरा, एक कंसेप्ट और देख लो, जो रेशियो डिफरेंस वाला है मैंने बताया था, उसको मैं यहाँ पे फिर से डिस्कस करेंगे।
हाँ बुक में हाई लेवल भी है, बुक में हाई लेवल भी है, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया ना सभी लोग को, बताओ कमेंट बॉक्स में ये सब क्लियर हो गया। अरे यार आज तो मतलब यार मतलब क्या बताएं, तुम लोगों ने शेयर भी नहीं किया और हमने भी शेयर नहीं किया, ग्रुप में बवाल हो गया कि सर अभी तक लिंक ही नहीं आई है टेलीग्राम की, टेलीग्राम पे। तो भाई एक बार जरा फटाफट से सब लोग जरा एक बार शेयर मार दो, है ना, क्योंकि फिर बच्चे सब लोग है ना, हम लोग परिवार हैं एक तरीके से। तो प्लीज़ आप लोगों से गुजारिश रहेगी कि फटाफट से जो है एक बार आप लोग शेयर मार दें मैक्सिमम जहाँ कहीं भी रीच है, फिर क्वेश्चन का डिस्कशन शुरू करते हैं, ठीक है। बस एक बार शेयर कर देते हैं धीमे से, प्यार से, मोहब्बत से। चलो तो क्लियर है, सवाल लगाए जाएं, सवाल लगाए जाएं, बताओ फटाफट से कमेंट बॉक्स में यस और नो। चलो तो सवाल देते हैं आप लोग को। पहला सवाल आपके सामने ये है, स्टार्टिंग करेंगे बेसिक से, फिर ले जाएंगे हाई लेवल पे। सवाल ये आपके सामने बनाइएगा। हो गया भाई, मैंने कर दिया, उम्मीद करेंगे कि आप लोग भी कर देंगे इसको शेयर। चलिए, हिंदी है तो यार, अच्छा है तो सही तो है हिंदी। बोला गया ratio between the age of A and B is 4 and 3 and 18 year, hence the ratio of their ages will be 7 and 6, what is A present age. ठीक है, तो देखो यहाँ पे अगर मैं बेसिक से बनाऊं इसको, तो जो बच्चे बेसिक से करते थे वो ये करते थे कि जो प्रेजेंट एज ऑफ ए और बी है वो 4 और 3 है, तो ए और बी कितना हो गया आप लोग का 4x माना और यहाँ माना 3x माना, क्योंकि मैं भी ऐसे करता था पहले बचपन में, है ना, बचपन का प्यार टाइप। तो 18 साल बाद तो मैं यहाँ पे 18 ऐड करूंगा, तो इसके बाद जो इनका रेशियो हो गया यहाँ पे वो किसके बराबर हो गया, 7 और 6 के बराबर हो गया। तो ये था बेसिक तरीका, बताइए हाँ या ना। ऐसे कितने लोगों ने किया मुझे बताओ कमेंट बॉक्स में, यस सर मैंने किया, दिस इज द बेसिक, मतलब एक्स मान के करते थे पहले बचपन में, है ना, तो ऐसे बहुत से बच्चे करते थे। बट दोस्तों अब इसको ऐसे नहीं करना है यार, अब हम लोग प्रो लेवल के जमाने में आ गए हैं, अब हम लोग मॉडर्न जमाने में आ गए हैं, हमें ये नहीं करना। ये बेसिक है, सही है, कभी कभार हेल्प भी करेंगे हम लोग, बट इसको ऐसे नहीं करना। हम लोग इसे करेंगे रेशियो की सुपर ट्रिक से, रेशियो सुपर ट्रिक से करेंगे। क्या होती है बात को समझना, 4 और 3 ए और बी का रेशियो है और 18 इयर्स बाद हो जाएगा 7 और 6। दोनों की ages में 18 इयर्स का डिफरेंस है, दोनों की ages में 18 इयर्स का डिफरेंस। अगर मैं रेशियो का डिफरेंस देखूं यहाँ पे तो मुझे दिखा 3 का डिफरेंस, यहां मुझे दिखा 3 का डिफरेंस, है ना। तो दोनों की एजों में 18 का डिफरेंस है और अकॉर्डिंग टू रेशियो 3 का डिफरेंस दिख रहा है। तो 3 का जो डिफरेंस यहाँ पे दिख रहा है आप लोगों को, वो 18 साल के बराबर है, एक बराबर हो गया 6 साल के, तो ए की वर्तमान आयु मतलब 4 की वैल्यू बतानी है, कितना हो जाएगा आप लोग का 24 इयर्स का हो जाएगा, बात खत्म, आंसर आ गया आप लोग का ऑप्शन नंबर ए। बोलो हाँ या ना। सिंपल था, बन गया, यस और नो। रेशियो कंसेप्ट जिंदाबाद है ना, रेशियो कंसेप्ट जिंदाबाद। 24 इसका आंसर आ गया, बोलो कमेंट बॉक्स में यस और नो। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। बहुत बढ़िया सवाल आपने बनाया, बहुत बढ़िया क्लैपिंग आप सभी लोग के लिए, शानदार तरीके से बनाया। अगला सवाल, चलो बनाओ उसको। The sum of the present age of A, B, C and D is 56. After 6 year the ratio is इतना, then find the present age of C. तो मुझे बताना होगा कि C की एज क्या रहेगी। अब देखो एक बात समझना, अगर आज आप 24 साल के हैं तो 6 साल के बाद हो जाएंगे आप 30, मतलब आपने 6 साल ऐड किया, राइट। अगर आज आप 24 साल के हैं तो 6 साल के बाद कितना हो जाएगा आप लोग, 30 साल हो जाएंगे आप लोग। तो यहां पे अगर देखा जाए ए, बी, सी और डी की एज आपको दे रखी है 56 और मुझे 6 साल बाद का रेशियो पता है, तो मैं 4 लोगों में 6 साल 6 साल 6 साल जोड़ूंगा। इसका मतलब मैं प्यार से यहां 24 जोड़ूंगा। कैसे? 6 6 6 6 6 6 12 18 और 6 24। मैंने 24 ऐड किया, मैंने 24 ऐड किया बिकॉज 6 साल बाद की मुझे एज निकालनी होगी, तो मैंने 56 में 24 ऐड किया तो ये मिली ए बी सी डी की एज 6 साल बाद, जो कि मुझे मिली 80। और यहाँ पे रेशियो मुझे बोला गया है कितना, इतना। मुझे बतानी सी की प्रेजेंट एज, तो मैं सी की 6 साल बाद की अगर एज निकालूं तो सी की एज आपको दिख रही है 5, तो 5 अपॉन कितना हो जाएगा आप लोग का, 5 3 8 और 3 11 और ठीक है 5 4 9, 5 4 9, 9 और 3 12 4 16, 5 बाई सिक्सटीन इंटू यहाँ हो जाएगा आप लोगों का 18, तो यहाँ पे कितना आएगा 5, तो आ जाएगा कितना आप लोग का 25। तो ये है 6 साल बाद की age, right. After 6 year C will be 25। अगर 6 साल बाद सी 25 है तो आज कितना हो जाएगा, तो 25 माइनस का 6 करेंगे तो यहाँ आ जाएगा आप लोग का कितना 19, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर आ गया है। रेशियो का ही एप्लीकेशन ना, कुछ अलग से नहीं है, सब रेशियो ही है, सब मोह माया रेशियो ही है। अगला बनाइएगा।
कल एग्जाम भी है I B P S R R B P O mains का, तो भाई आप सभी लोग को एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट। उम्मीद करेंगे कि आप लोग जो है एग्जाम को बढ़िया से उड़ा के आएंगे, है ना, अपने एग्जाम को तोड़ के आएंगे, है ना, ऐसा उम्मीद है मुझे। बढ़िया ही करेंगे आप लोग, शानदार। इसको देखो, the ages of A, B and C is in the ratio 5, 6 and 7 and the sum of their ages is 72. Find the ratio of age 10 years ago B to the age after 10 years, मतलब C का 10 साल बाद और B का 10 साल पहले। रेशियो क्लास यूट्यूब पे है बेटा, अभी 4 दिन लगातार रेशियो पढ़ाएं। इस कंप्लीट बैंकिंग फाउंडेशन की जो आपकी ये प्लेलिस्ट है उसमें आपको स्टार्टिंग के 4 टॉपिक रेशियो के मिलेंगे। प्लेलिस्ट जाओ, है ना, कंप्लीट बैंकिंग कोर्स maths की प्लेलिस्ट है, 11 लेक्चर हो चुके हैं, देख लो उसको। तो 5 6 7 हो गया यहाँ पे, 5 6 7 रेशियो हो गया, और बोला गया सम जो है वो 72 है इनका, तो मुझे बताना है सम 72 है यहाँ पे, तो 7 और 6 13 5 18, तो 18 की वैल्यू यहाँ पे बोला गया 72 हो गया, तो 1 के वैल्यू हो जाएगा 4, तो यहाँ पे हो जाएगा आप लोग का 20, यहाँ हो जाएगा 24 और यहाँ हो जाएगा 28। तो बताना है बी की एज 10 इयर्स एगो, तो 24 अगर प्रेजेंट है, 10 साल पहले हो जाएगा 14, और सी की 10 साल बाद 28 अभी है, 10 साल बाद हो जाएगा 38। अगर मैं खट से रेशियो बनाऊं तो यहाँ मिलेगा 7 और यहाँ मिलेगा 19, 7 और 19 रेशियो मिल गया ऑप्शन नंबर बी। अच्छा सवाल था ये वैसे, है ना, आसान आसान थे। अभी हाई लेवल भी आएगा जिसमें दर्द होगा आप लोग को। अगला सवाल बनाइए। The ratio between the age of A and B is 2 and 5. After 8 years, their ages will be in the ratio 1 and 2. What is the difference between their present age? तो उनकी वर्तमान आयु में डिफरेंस कितना रहेगा? अब A और B की जो प्रेजेंट एज का रेशियो वो कितना है आप लोग का 2 और 5 दे रखा है यहाँ पे। 8 साल बाद, 8 साल बाद रेशियो हो गया 1 एंड 2। 8 साल बाद की बात कर रहे हैं गुरु, 8 साल बाद की बात कर रहे हैं, रेशियो हो गया 1 and 2। Then what is the difference between their age? तो अगर मैं 8 साल बाद की बात कर रहा हूं, मतलब दोनों लोगों में मैं 8 साल इंक्रीज कर रहा हूं, बट अगर मैं देखूं अकॉर्डिंग टू रेशियो, यहां पे डिफरेंस आया आपका 1 का और यहां पे डिफरेंस आया आपका 3 का, तो बात नहीं बनी। क्या डिफरेंस सेम है?
क्या डिफरेंस सेम है? भाई यहाँ पे एक का डिफरेंस हुआ, यहाँ पे तीन का डिफरेंस, तो डिफरेंस सेम नहीं है। तो डिफरेंस सेम करने की निंजा टेक्निक क्या होती है? डिफरेंस सेम करने की टेक्निक ये होती है कि जो नीचे वाले का डिफरेंस है, यहाँ पे दिख रहा है आप लोग को एक, उससे ऊपर मल्टीप्लाई कर दो, ऊपर वाले का डिफरेंस दिखा तीन, उससे नीचे मल्टीप्लाई कर दो, ये इंप्लीमेंट होगा सब में। नीचे वाले रेशियो के डिफरेंस से ऊपर मल्टीप्लाई, ऊपर वाले रेशियो के डिफरेंस से नीचे मल्टीप्लाई, बात खत्म। जब ऐसा मल्टीप्लाई करोगे आप तो यहाँ हो जाएगा दो, यहाँ हो जाएगा आप लोग का पाँच, यहाँ हो जाएगा तीन, यहाँ हो जाएगा आप लोग का छः। डिफरेंस आया एक का, डिफरेंस आया एक का, तो वही जो वन है किसके बराबर है, आठ साल के बराबर है। तो बताना है difference between their present age, तो उनकी एज का डिफरेंस हमेशा सेम रहेगा। तो जो डिफरेंस आया यहाँ पे तीन है, तो तीन बराबर हो गया ट्वेंटी फोर। बोलो किसी को दिक्कत, किसी को कोई दिक्कत हो तो बताना, मैं इसको रिपीट कर दूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि जब तक ये कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा तब तक ये आगे बढ़ने कोई मतलब नहीं है। तो ये क्लियर है बताओ फटाफट से हाँ या ना। ये क्लियर है बताओ हाँ या ना, यस और नो, फटाफट से बताओ। किसी को कोई डाउट हो, किसी के पेट में दर्द हो रहा हो, गुड़ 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 हो रहा हो किसी के पेट में कि सर ये कैसे कर दिया आपने, हाँ सर ये कैसे कर दिया, डिफरेंस मल्टीप्लाई कर दिया, तो बता देना, मैं बता दूंगा, ठीक है ना। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन क्यों लगा रहे हो जब यहाँ पे आसान हो रहा है इतना, लगा सकते हो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन भी सही है, ठीक है। चलो तो मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ, यहाँ पे डिमांड आ रही कुछ बच्चों की, दो और पाँच है, फिर यहाँ पे एक और दो है। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड भी कर सकते हो। देखो मैं दोनों तरीके से बताता हूँ। पहले अगर मैं बनाऊँ इसको अपने तरीके से, डिफरेंस यहाँ पे आया एक तो ऊपर मल्टीप्लाई, डिफरेंस आया तीन तो नीचे मल्टीप्लाई, है ना। तो यहाँ हो जाएगा दो और यहाँ हो जाएगा पाँच, यहाँ हो जाएगा तीन, यहाँ हो जाएगा छः। डिफरेंस आया एक, डिफरेंस आया एक, तो एक बराबर आठ हो गया, तीन का डिफरेंस से बराबर हो जाएगा ट्वेंटी फोर, ऐसे हो गया। आप कह रहे हैं रेशियो डिफरेंस से कर दो गुरुजी, दो और पाँच हो गया, एक और दो हो गया, आठ आठ साल का डिफरेंस दिख रहा है दोनों में, है ना। तो बबुआ मेथड लगा दो, टू टू ज़ा फोर, फाइव वन ज़ा फाइव, तो फोर और फाइव का डिफरेंस आया वन, ठीक है। वन एट जा एट, टू एट जा सिक्सटीन, सोलह और आठ का डिफरेंस आया एट, तो वन बराबर एट हो गया। तो जो डिफरेंस यहाँ पे दिख रहा है तीन, किसके बराबर हो गया आप लोग के, ट्वेंटी फोर के बराबर हो गया। तो ऐसे भी कर सकते हो बबुआ मेथड, क्योंकि याद करो बचपन में इस तरह से तुम लोग करते थे, बनाते थे ना बबुआ मेथड, इस तरह से देखो बबुआ बन गया, है ना। तो इससे भी कर सकते हो, आपके पास चॉइस है। तो ये भी सही है, ये भी सही है। अगला सवाल।
तुम लोग लाइक मत करना, सब हो जाए इधर से उधर आ जाए, हैं, लाइक मत करना बस। लाइक कैसे करेंगे गुरुजी, लाइक कर देंगे तो बाबू खाना नहीं खाएगी, हैं। चलो बताया है आज का मंत्र, ध्यान रखना आज का मंत्र बहुत शानदार है और आज सब जगह तुम लोग लगा देना स्टेटस पे, हर जगह, है ना। इसको बनाइए। चलो यहाँ पे इसका आंसर क्या रहेगा, डी आएगा, 37। देखो the ratio of the age of P and Q 9 years ago was 5 and 7। 5 और 7 दे रखा है पी और क्यू का 9 इयर्स एगो। फिर 7 years from now is 9 and 11। तो 9 इयर्स एगो और 7 साल बाद, तो 9 और 7 16 का डिफरेंस होगा, बोलो हाँ या ना। 9 साल पहले 7 साल बाद 16 का डिफरेंस होगा। यहाँ पे देखो 5 और 9 मतलब कितना हो गया, 4 का डिफरेंस। 7 और 11 मतलब 4 का डिफरेंस, बोलो हाँ या ना। ठीक है, तो 4 का डिफरेंस यहाँ पे हुआ, 4 का डिफरेंस यहाँ हुआ, तो 4 का जो वैल्यू है यहाँ पे आपको किसके बराबर दिखेगा, 16 के बराबर दिखेगा। तो 1 का वैल्यू हो जाएगा 4 के, 1 का वैल्यू हो जाएगा आप लोग के 4 के। तो बताना है क्यू का वर्तमान आयु, है ना। तो 7 का जो वैल्यू होगा वो कितना हो जाएगा आप लोग का, 7 फोर कितना हो जाएगा, 28। बट दोस्तों ये है 9 साल पहले, तो मैं 9 ऐड करूंगा इसमें तो मुझे मिलेगा प्रेजेंट एज। तो 28 प्लस 9 कितना हो जाएगा, 37। बोलो हाँ या ना, कमेंट करो फास्ट, सही है ना। ये तो चुन्नू लाल सवाल थे, अब थोड़ा सा डिफिकल्ट डिफिकल्ट सवाल भी करना है यार हम लोग को ना। तो सिक्स्थ के बाद वक्त बदलेगा और जज्बात बदलेंगे। बनाइए, चलो बनाओ। इसके बाद हम लोग वक्त को बदलेंगे, है ना, जज्बात बदलेंगे। अच्छा कभी कभार ऐसा भी होता है ना, मतलब मेरे साथ भी ऐसा होता है कि जब लगता है कि हाँ अब कर लेंगे तभी कोई ऐसा सवाल आता है कि दिक्कत हो जाती है।
ऐसा होता नहीं होता है, मतलब जब हम पहले पढ़ते थे, है ना, जब एग्जाम एग्जाम देते थे तो ऐसा लगता था ना कोई टॉपिक कवर कर लिया बढ़िया तरीके से, शानदार तरीके से, सौ सवाल लगा लिए, मतलब जब बिल्कुल कॉन्फिडेंस होता रहते थे कि हाँ यार अब तो ये बना ही लेंगे, तब तब हमेशा मतलब इतिहास गवाह है कि एक सवाल ऐसा आता था जो फंसाता था। मतलब ऐसा तो होता है मेरे साथ में, हुआ है पहले, अब तो खैर नहीं होता। तो आप लोग के साथ ऐसा होता है, कमेंट बॉक्स में करके बताइए कि जब आपको कॉन्फिडेंस बिल्कुल आ जाता है कि हाँ यार अब तो हम बना लेंगे, बिल्कुल सुपर पावर आ गई है एज की बिल्कुल, तब तब हमेशा ऊपर वाला एक सवाल दे देता है ऐसा जो कहीं ना कहीं सारे कॉन्फिडेंस को चकनाचूर कर देता है, है ना। बट फिर भी उम्मीद है कर लेंगे हम लोग, क्योंकि पढ़ेंगे तो बना लेंगे, है ना। चलो देखो यहाँ पे the ratio of the age of A and B present में दे रखा है थ्री और वन, फोर ईयर अर्लियर फोर और वन, चार साल पहले दे रखा है चार और एक, है ना। The ratio of the age of A and B at present, मतलब वर्तमान में जो ए और बी की एज का रेशियो वो कितना थ्री और वन है। भाई आज कम से कम हजार टारगेट कर लो यार, एक बार मार दो शेयर वगैरह, है ना, एक बार मार दो शेयर वगैरह। तो ए और बी कितना थ्री और वन है, चार साल पहले का रेशियो कितना दे रखा है चार और एक दे रखा है, तो मुझे बतानी है परसेंटेज ऑफ ए, तो भाई रेशियो डिफरेंस लगा लो, चार साल पहले का डिफरेंस है, यहाँ पे एक का डिफरेंस, यहाँ पे जीरो का डिफरेंस, नीचे वाले का डिफरेंस तीन, ऊपर मल्टीप्लाई, ऊपर वाले का डिफरेंस दो, नीचे मल्टीप्लाई, तो यहाँ हो जाएगा नाइन, यहाँ हो जाएगा थ्री, यहाँ हो जाएगा कितना आप लोग का एट, यहाँ हो जाएगा आप लोग का टू। डिफरेंस आया एक का, डिफरेंस आया एक का, तो एक बराबर कितना है चार साल के, तो एक की परसेंटेज बतानी है, तो नौ की वैल्यू मुझे बतानी है, तो कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स। बात खत्म, आसान सवाल आ गया, ठीक है। चलो ये तो आसान तरीके से हो गया, थर्टी सिक्स इसका आंसर आ गया। चलो ठीक है, तो थर्टी सिक्स इसका आंसर आ गया। अब सवाल थोड़ा सा बदलते हैं, ठीक है, अब सवाल को थोड़ा सा बदलते हैं, सवाल को एक अलग लेवल पे ले आते हैं जिसमें ये सब ना लगे, थोड़े से अच्छे लेवल के, थोड़े से पीओ लेवल के सवाल करते हैं। और ये रहा सवाल आपका पीओ लेवल का, देखते हैं who will give me the first answer first. बनाइए, ये सवाल बढ़िया है जिसमें थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, बनाइए, आराम से बनाइए।
सवाल अच्छा है ये, बोला गया present age of A is equal to B age 8 years ago. तो देखो यार, 4 year hence the ratio between the age of A and B is 4 and 5, then what is the A of present age. <clears throat> तो मुझे यार ये बेसिक से करना पड़ेगा, मेरे पास, अ, मजबूर है, मेरे हाथ मजबूर है कि मैं यहाँ पे कोई ट्रिक नहीं लगा सकता, मैं एक्स मान के करूँगा यहाँ पे। <clears throat> तो अगर मैंने प्रेजेंट एज ऑफ ए को मैंने एक्स मान लिया तो ये होगी बी की एज 8 साल पहले, तो प्रेजेंट एज ऑफ बी अगर मैं बनाऊँगा तो मुझे मिलेगा एक्स प्लस 8, बिकॉज जो ए की प्रेजेंट एज है वो बी की एज के 8 साल पहले के है, तो अगर मैं आज की बात करूँ तो हो जाएगा एक्स प्लस 8, बोलो हाँ या ना। तो ए की वैल्यू एक्स हो गई और बी के वैल्यू कितना हो गया, एक्स प्लस 8 हो गया, बोलो हाँ या ना। अब बोला यहाँ पे क्या गया, 4 ईयर हेंस, 4 साल बाद की अगर बात करें तो एज हो जाएगी यहाँ पे कितना, एक्स प्लस 4 हो जाएगा और यहाँ हो जाएगा एक्स प्लस 12 हो जाएगा। ए और बी की एज का रेशियो दे रखा है 4 और 5, तो एक्स प्लस 4 अपॉन एक्स प्लस 12 इज इक्वल टू कितना है, 4 और 5 है। Cross multiply five x plus twenty बराबर हो जाएगा four x plus forty eight. X बराबर कितना आ गया आप लोग का, 28। What a a present age, तो ए आपको एक्स मिला कितना 28, और यही आपको फाइंड करना था, तो एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा आप लोग का, 28 हो जाएगा। बोलो हाँ या ना। यार 28 इसका आंसर आ रहा है, तुम लोग कह रहे हो कि सर 24 आ रहा है। यार जरा देखो यार एक बार 24 कैसे आएगा जरा बताओ। 28 इसका आंसर आएगा ना, 28 तुम लोग बोल दिए, 28 इसका आंसर आएगा, ऑप्शन नंबर सी आएगा। देखो एक बार समझ लो फिर से क्या हुआ यहाँ पे, है ना। देखो कोई बात नहीं, बहुत सिंपल सी बात यहाँ पे बोली गई, इतना लोड मत लो। अगर मैंने प्रेजेंट एज ऑफ ए अगर मैं देखूँ यहाँ पे तो एक्स मानूं, यही होगी बी की एज 8 साल पहले, तो बी की एज 8 इयर्स एगो एक्स होगी। तो अगर मैं प्रेजेंट निकालूं एज ऑफ बी तो कितना हो जाएगा, एक्स में मैं 8 साल जोड़ूँगा तो हो जाएगा एक्स प्लस 8। अब क्लियर हो गया, इतना बताओ यार। अगर प्रेजेंट एज ऑफ ए आपकी एक्स है और यही जो एज है वो बी की एज 8 साल पहले के बराबर है, तो B age 8 years ago X हो जाएगा।
तो बी की प्रेजेंट एज हो जाएगा x प्लस एट। अब बोला गया चार साल बाद, तो एज कितना हो जाएगा, x प्लस चार हो गया, और यहां हो जाएगा x प्लस आठ प्लस चार, मतलब हो जाएगा x प्लस बारह। अब ठीक है ना, तो जो इनकी एज का रेशियो गिवन है वो किसके बराबर है, चार और पांच के बराबर है। x निकाला यहाँ पे कितना है, ट्वेंटी एट, तो एक किया जाएगा ट्वेंटी एट। अभी क्लियर है बताओ, हाँ या ना, यस और नो? सबको क्लियर बा, हाँ या ना? कमेंट बॉक्स में सब लोग जरा बताना क्लियर है कि नहीं। अभी ठीक है ना, मैंने रिपीट कर दिया यार, x माइनस एट क्यों होगा, बट इसको ऐसे भी मत करो, इसको ऐसे भी मत करो। क्यों ही करूं मैं ऐसे, मैं नहीं करूंगा, मैं नहीं करूंगा। अब आएंगे सुपर ट्रिक, अब हम लोग यहां पे डिस्कस करेंगे इसका सुपर ट्रिक। सब लोग तैयार ट्रिक के लिए बताओ, सब लोग तैयार सुपर ट्रिक के लिए? तो सुपर ट्रिक मेरे भाई समझना, बहुत शानदार ट्रिक है, रहने वाली है, बस जिसने पढ़ लिया उसने बना दिया। सुपर ट्रिक का अब वेट, अब वक्त आ चुका है यहाँ पे, तो मैं आपको बताने वाला हूं, बात को समझिएगा। Present age of A is equal to B age eight years ago, मतलब मैं बोलूंगा कि ए और बी की एज का डिफरेंस आठ साल का है, बोलो हाँ या ना। बी और ए की एज का डिफरेंस आठ साल है, बोलो यस और नो। जल्दी फटाफट से कमेंट बॉक्स में बताओ, जल्दी, come on, yes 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 fast. अगर ए की प्रेजेंट एज बी की आठ साल पहले की एज के बराबर है, तो कहीं ना कहीं मैं बोलूंगा कि जो बी होगा वो ए से आठ साल बड़ा होगा, मतलब बोल सकते हैं कि बी की एज और ए की एज का जो डिफरेंस होगा वो होगा एट ईयर्स। और मैंने बताया था कंसेप्ट में कि एज का डिफरेंस हमेशा इक्वल रहता है, तो यहां पे अगर देखा जाए ए और बी की मुझे एज का रेशियो दे रखा है यहाँ पे कितना, चार और पांच, तो डिफरेंस दिखा यहाँ पे एक बराबर आठ साल, तो ए की एज चार साल बाद, ए की एज चार साल बाद मतलब चार की वैल्यू हो जाएगी कितना, थर्टी टू। ये चार साल बाद थी तो प्रेजेंट निकाला, माइनस फोर कर दिया, यहाँ पे आगे ट्वेंटी एट, तब भी आंसर आया ट्वेंटी एट, बात खत्म। अब लाइक कर देना वरना भाई माता रानी माफ नहीं करेगी। अगर मजा आ गया तो लाइक कर देना, कमेंट बॉक्स में इमोजी, बिल्कुल इमोजी की लहर आ जानी चाहिए ना, मजा आया कि यस और नो। फोर जो आएगी वैल्यू वो चार साल बाद की वैल्यू आएगी, चार साल बाद की वैल्यू आएगी ना आप लोग की थर्टी टू, तो आज अगर निकालोगे तो अट्ठाईस। ठीक है, शानदार सवाल। अगला सवाल देखते हैं। तो बेसिक से करने के बाद ट्रिक का सीखना बहुत अच्छा लगता है ना, बेसिक से करने के बाद ट्रिक अलग लेवल पे होता है, है ना। अगला सवाल देखते हैं, आइए। ये अच्छा है यार थोड़ा सा, इसको देखो।
ये अच्छा लेवल है यार, मतलब ये मैं बोलूंगा आईबीपीएस पीओ लेवल, और ये आपका जो है आप क्लरिकल मेंस में देख सकते हो इसको। नम्रता, हाँ एक दिन रखा है, एक दिन बहुत है, सफिशिएंट है। बाकी आप ये जो बुक है मैंने आपको बताई है, है ना, इस बुक से प्रैक्टिस करना, इसमें बहुत सारे एज के सवाल हैं, इस बुक से जरूर प्रैक्टिस करना, इस बुक में बहुत सारे एज के सवाल हैं, कंसेप्ट पूरा वही है घुमा फिरा के ना, आप लोग प्रैक्टिस करना। और बाकी भी मैं क्विज वगैरह लगवाऊंगा तो उसमें एज के सवाल और डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलो इसको देखो, ये अच्छा सवाल है, क्लरिकल मेंस पे आ सकता है आप लोग के, ये सवाल बढ़िया है। चालीस आ रहा है इसका आंसर। और देखो यहाँ पे, देखो यहाँ पे बोला गया the sum of the present age of A and B is nine times the difference of their ages. तो अगर ए और बी का और यहाँ पे ए और बी का डिफरेंस निकाला जाए तो जो ए और बी का सम है वो नौ गुना है उनके डिफरेंस का, अगर एक ये है तो यहाँ हो जाएगा नौ, बोलो हाँ या ना। आठ साल बाद थर्टीन टाइम्स हो जाएगा, तो अगर ये एक है तो यहाँ हो जाएगा थर्टीन, बोलो हाँ या ना। क्या मैं बोल सकता हूं, क्या मैं बोल सकता हूं यस और नो? फास्ट पजल कब बताओगे सर? क्या मैं ये बोल सकता हूं? अब रेशियो डिफरेंस लगा दो यहाँ पे यार। तो यहाँ पे देखो आ, भाई आठ साल बाद का डिफरेंस दे रखा है, यहाँ पे देखा जाए चार का गैप है, यहाँ पे जीरो गैप है। तो अगर मैं डिफरेंस को सेम करूँ यहाँ पे तो तेरह और यहाँ पे एक मतलब बारह का गैप ऊपर से मल्टीप्लाई, और नौ और एक मतलब आठ का गैप हो गया यहाँ पे नीचे मल्टीप्लाई। जब मैंने मल्टीप्लाई किया यहाँ पे तो मुझे मिला कितना, वन जीरो एट मिल गया, और यहाँ पे मुझे मिला बारह, ठीक है, वन जीरो एट मिला बारह, और यहाँ पे कितना मिला आप लोग को, यहाँ पे मुझे मिलेगा आठ, ठीक है, बारह हो गया, नहीं सही तो है, बारह का डिफरेंस बारह मल्टीप्लाई किया, एक मिनट रुकना जरा बना रहा हूँ, बारह का डिफरेंस से बारह मल्टीप्लाई किया तो बारह इंटू नौ हो जाएगा एक सौ आठ, बारह एक हो गया बारह, और यहाँ पे आठ का डिफरेंस है तो आठ तीन चौबीस, एक सौ चार हो गया।
तो गैप देखो यहाँ पे कितना है आप लोग का, चार का गैप आया, चार का गैप आया, तो चार का गैप जो है वो आठ के बराबर है, एक का वैल्यू दो के बराबर हो गया, ऐसे तो बहुत बड़ा हो जाएगा यार, ऐसे तो मामला फंस जाएगा, ऐसे नहीं बनेगा ना ये, कैसे बनेगा बताओ। One zero four one zero four तो आया, ठीक है यहाँ पे, ठीक है। एक्चुअली में आठ साल बाद है ना, तो जो इनका डिफरेंस होगा वो thirteen times the difference of their ages. बताइए भाई इसको क्या हम बना सकते हैं ऐसे, एक बराबर दो आ गया, ऐसे तो बनेगा नहीं यार, है ना, बताओ, ऐसे नहीं बन रहा ना। तो इसको बेसिक से बनाएं क्या? अगर हम इसको बेसिक से बनाते हैं तो क्या करेंगे, ए और बी जो है वो nine times the difference of their ages, तो मतलब मैं बोलूंगा A plus B is equals to nine times A minus B बोलूंगा यहाँ पे, ठीक है, ये ऐसा बोला गया है। आठ साल बाद, ठीक है भाई, इक्वेशन ही बनेंगी यहाँ पे दो, मुझे लगता है बेसिक से करना पड़ेगा, ये रेशियो से नहीं बना, तो ये तो मुझे पहला एक मतलब बोला गया है। तो यहाँ पे अगर हम इसको सॉल्व कर लेते हैं इसको, तो यहाँ हो जाएगा आप लोग का A plus B is equals to यहाँ हो जाएगा आप लोग का कितना, नाइन ए माइनस का नाइन बी, ठीक है। तो इसको अगर आप देखोगे यहाँ पे तो कितना हो जाएगा, टेन बी बराबर हो जाएगा यहाँ पे एट ए, तो ए अपॉन बी जो हो जाएगा वो यहाँ पे कितना आ जाएगा आप लोग का, ए अपॉन बी मतलब दस अपॉन आठ आ जाएगा, तो यहाँ आएगा पाँच, यहाँ आएगा चार, ठीक है। तो पाँच एक्स और चार एक्स आ गया। तो ए का एज आपने माना पाँच एक्स माना और बी का एज माना आपने चार एक्स माना। अब बोला गया आफ्टर एट ईयर्स, आठ साल बाद जो इनकी एज का सम होगा, है ना, आठ साल बाद जो इनकी एज का सम होगा, तो पाँच और पाँच एक्स और चार एक्स प्लस आठ और आठ सोलह, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा इनकी नौ एक्स प्लस सिक्सटीन, इनकी एज का सम हो गया। क्यों? क्योंकि भाई अगर मैं आठ साल बाद की बात करूं तो यहाँ हो जाएगा प्लस एट और यहाँ हो जाएगा प्लस एट, तो यहाँ हो जाएगा कितना आप लोग का नाइन एक्स प्लस सिक्सटीन, ठीक है। यही जो बराबर होगा is thirteen times the difference of their age. तो इनकी एज का अगर मैं डिफरेंस निकालूंगा तो यहाँ पे मुझे एक्स ही मिलेगा, तो ये आप लोग का एक्स के बराबर हो गया। तो यहाँ पे अगर देखा जाए नौ एक्स प्लस सोलह बराबर यहाँ हो जाएगा थर्टीन एक्स, तो चार एक्स बराबर यहाँ हो गया आप लोग का सोलह, एक्स बराबर आ गया चार, एक्स बराबर आ गया चार, तो मुझे बतानी है ए की प्रेजेंट एज, तो ए की प्रेजेंट एज आप लोग की होगी पाँच एक्स, तो पाँच एक्स मतलब पाँच इंटू चार मतलब कितना हो जाएगा बीस, तो बीस इसका आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर ए, ट्वेंटी इसका आंसर आ रहा है, ठीक है। यार ऐसे करना पड़ेगा, थोड़ा अच्छा सवाल, तभी तो मैंने कहा था कि ये पीओ लेवल का सवाल है, है ना। ट्वेंटी इसका आंसर आएगा। मैं फिर से रिपीट कर दूंगा, डोंट वरी, चिंता मत करो, अच्छा लेवल है, देखो घबराना नहीं है, समझना है चीज़ों को, है ना। ये ऐसे ही हो सकता है, रेशियो से मैंने किया, बना नहीं उस टाइम।
ठीक है, तो ए इसका आंसर आएगा बीस। मैं फिर से रिपीट करूंगा, don't worry, I am going to repeat it again for you all. मतलब तरीका यही है, है ना। ऐसे कितने लोगों ने बताया कमेंट बॉक्स में यस करना, हाँ सर मैंने बनाया, मैंने बनाया, मैंने बताया। ऐसे कितने लोगों ने बनाया? मैं फिर से रिपीट करता हूँ। यहाँ पे देखो हुआ क्या सवाल में, ठीक है, चालीस आ रहा है, नहीं यार, देखो ए और बी का जो सम है ना वो नाइन टाइम्स द डिफरेंस, मतलब करना ही पड़ेगा, मजबूर है यहाँ पे। तो ए और बी का जो सम है वो नाइन टाइम्स है इनके डिफरेंस का। तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो आपका कितना हो जाएगा, इसको बना सकते हो आराम से रेशियो ए और बी, तो यहाँ हो जाएगा आप लोग का नाइन ए माइनस का नाइन बी, इधर आके हो जाएगा बी और बी है तो यहाँ हो जाएगा आप लोग का टेन बी और यहाँ हो जाएगा आप लोग का एट ए। तो मैंने बोला ए और बी का जो एज का रेशियो आया वो आया टेन अपॉन एट, मतलब मैं बोलूंगा कितना आएगा फाइव बाई फोर। मतलब ए की एज पाँच एक्स, बी की एज चार एक्स मान सकते हैं। ए की एज मानी पाँच एक्स, बी की मानी चार एक्स मानी, तो आठ साल बाद इनकी जो एज होगी वो क्या होगा, पाँच एक्स प्लस आठ, चार एक्स प्लस आठ, दो इनकी एज का सम होगा तो नौ एक्स प्लस सोलह हो जाएगा, है ना। और वो जो होगा वो तेरह गुना होगा इनकी एज के डिफरेंस का, तेरह गुना होगा इनकी एज का डिफरेंस का। अगर मैं डिफरेंस निकालूंगा एक बार तो यहाँ केवल एक्स आएगा, तो ये बराबर एक्स हो गया। तो यहाँ हो जाएगा नौ एक्स प्लस सोलह बराबर हो जाएगा थर्टीन एक्स, तो यहाँ आ जाएगा चार x is equal to sixteen, x बराबर यहाँ आ जाएगा चार, एक्स बराबर आपका चार आ गया, एक्स बराबर चार तो एक का हो जाएगा पाँच इंटू चार मतलब ट्वेंटी। यार ये ऐसे ही होगा यार, है ना, ये ऐसे ही होगा, रेशियो से नहीं कर सकते, है ना, मतलब इसको ऐसे ही करना पड़ेगा। तभी तो मैंने बोला ना, क्योंकि मुझे बताना एल्डर, एल्डर कौन है, ए है, तो ए का एज यहाँ पे हो जाएगा पाँच एक्स, मतलब पाँच इंटू चार मतलब हो जाएगा बीस, ऐसे ही करना होगा, right. This is the process for this सवाल, ठीक है। तो यार इसके लिए माफ़ी चाहेंगे क्योंकि इसमें ऐसे ही करना पड़ेगा, ये मेंस था, मेंस लेवल का था, मैंने इसलिए बोला ये, ये आपके क्लरिकल मेंस का पार्ट बन सकता है, जैसे कि एसबीआई क्लर्क लगा हुआ है आप लोग का, तो एसबीआई क्लर्क में ये देखने को मिल सकता है सवाल। अगला देखिएगा, चलो मैं देख लूंगा एक बार इसको, अगर इसकी ट्रिक जो है सुपर ट्रिक होगी तो मैं डेफिनेटली बताऊंगा। अभी या तो स्ट्राइक नहीं कर रही होगी, ऐसा भी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि क्या पता अभी स्ट्राइक नहीं कर रही हो, ठीक है। तो <clears throat> चलो इसको बनाओ।
यार एक मिनट रुको जरा, अब यही तो रेशियो से भी बना सकते हैं वैसे अगर देखा जाए तो। चलो इस पे चर्चा करेंगे क्योंकि वक्त गुजर जाएगा ज़्यादा, तो रेशियो से भी बना लेंगे, है ना, कर लेंगे, अभी कर लेंगे, है ना, क्योंकि आ गया, स्ट्राइक कर गया। इसको बनाओ, बन गया रेशियो से। देखो अब वो मन में वही चल रहा था, बन गया, आ गया। सुपर ट्रिक है भैया इसकी, सुपर ट्रिक है इसकी। तैयार हो कर ले, क्योंकि मेरे मन में वही चल रहा था यार ऐसे कैसे हो सकता है, क्योंकि कभी कोई स्ट्राइक नहीं करता है, कोई नहीं, बनाते हैं और सुपर ट्रिक से करते हैं। देखो यही होता है ना, जब हम बहुत शिद्दत से आप लोग को पढ़ा रहे होते हैं, बिल्कुल मन घुसा देते हैं ना पढ़ाते समय, तो चीज़ें चलती रहती हैं। तो अभी हो गया, हो गया, हो गया, बना गया, बन गया, रेशियो से बन गया। देखो और देखो बनाते हैं, सुपर ट्रिक की बात करेंगे इसकी, आ गया तुरंत, और देखो बनाते हैं, ठीक है, तैयार हो, बनाए इसको, यस और नो, वो कर लेंगे नाइन्थ वाला, चिंता मत करो। ये करें सुपर ट्रिक से, बताओ कमेंट बॉक्स में फटाफट से एक बार जोश लगा जाए, बिकॉज देखो यहाँ पे हम लोग सुपर ट्रिक की बात करने वाले हैं, बेसिक से बन गया, दैट इज गुड, बट दोस्तों बात करेंगे सुपर ट्रिक की, है ना। तो तैयार सब लोग, बताओ फटाफट से कमेंट बॉक्स में यस और नो। तो अगर मैं सुपर ट्रिक की बात करूं तो यहाँ पे देखा जाए ए और बी की जो एज का समय वो नौ गुना है इनकी डिफरेंस ऑफ एज, तो बोल सकते हैं ए और B is to A minus B, यहाँ पे बोला गया है नाइन और वन, बोलो हाँ या ना। तो मैं यहां से अगर बोला गया आपको कि ए और बी आपका नाइन है और ए माइनस बी आपका वन है, तो यहां पे अगर आप ए निकालोगे तो ऐड करके डिवाइड बाय टू करोगे तो जो ए और बी की एज का रेशियो मिलेगा वो यहाँ पे मिलेगा पांच और चार, बोलो हाँ या ना, यस और नो। भाई आपको पता है, यहाँ पे बात को समझिएगा, ए और बी यहाँ पे नौ है और ए माइनस बी यहाँ पे एक है, मतलब ए प्लस बी नौ हो गया, ए माइनस बी एक हो गया, तो अगर ऐड करोगे तो यहाँ आएगा दो, ए बराबर यहाँ हो जाएगा दस, तो ए बराबर कितना हो जाएगा पांच हो जाएगा, बताओ हाँ या ना। सिमिलरली अगर देखा जाए अगले केस में आठ साल बाद की बात करें तो जो इनकी एज का सम होगा, ठीक है, वो थर्टीन टाइम्स होगा। तो अगर अगेन ए की निकालनी है तो तेरह और एक चौदह बाई दो मतलब यहाँ हो जाएगा सात, तेरह माइनस एक बारह बाई दो मतलब हो जाएगा छह। और गुरु यही डिफरेंस जो गिवन है क्वेश्चन में दो और दो, यही डिफरेंस जो है वो किसके बराबर है, आठ साल के बराबर है, एक की वैल्यू हो गई चार के, तो भैया मौज कर दी, पांच का सवाल निकाल लो कितना हो गया बीस के। अब बोलो हाँ या ना।
हो गया। कभी कभार मतलब नहीं होता है स्ट्राइक, बट वही मेरे मन में चल रहा था कि था यार, पर देखो बन गया, शानदार। तो इस तरह से भी कर सकते हैं इसको यार, बोलो हाँ या ना। सवाल ओरली बना है, मतलब ओरली हो सकता है सवाल, है ना। ये हम, हम गलती क्या कर रहे थे, हम ए और बी का सम निकाल लेते, वही गलती हो रही थी वहां पे, ठीक है। फिर से रिपीट करूंगा यहाँ पे भाई, ये तो और ऑब्वियस सी बात है, ए प्लस बी, अगर ये आपको पता होना चाहिए, बस यहाँ पे ये हिट करना पता होना चाहिए कि अगर ए और बी एक है, यहाँ पे नौ है, तो मुझे ए पता है यहाँ पे कितना हो जाएगा आप लोग का, ए हो जाएगा पाँच, बी हो जाएगा चार। फिर यहाँ पे देखो तेरह और एक है, तो तेरह और एक चौदह बाई दो मतलब हो जाएगा सात, और यहाँ हो जाएगा तेरह माइनस एक बारह बाई दो मतलब हो जाएगा छः। डिफरेंस आया दो का, डिफरेंस आया दो का, दो बराबर हो गया कितना आठ साल, एक बराबर हो गया चार साल, पाँच बराबर हो गया बीस साल। बेटा अब लाइक कर देना वरना बता रहे हैं गोली मार देंगे सबको। तो बीस इसका आंसर आ गया, लाइक कर देना यार एक बार कम से कम, है ना। चलो अगला सवाल देखते हैं, नाइन्थ, इसको देखो जरा। अब तो है ना सुपर ट्रिक मिल गई ना, कोई बात नहीं, चलो लाइक दो, लाइक दो, कम से कम लाइक तो होनी चाहिए यार। चलो देखो यहाँ पे बोला गया A age is thrice of B age while C is three year less than that of age. A age is thrice of B age and C age is three year less than A age. ठीक है, तो B के थ्राइस है ना, तो अगर मैं B की एज को x मान लेता हूं तो A का एज कितना हो जाएगा आप लोग का, तीन एक्स हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे जो, अ, C होगा वो क्या है, three year less than A, तो A से तीन साल का मतलब तीन एक्स माइनस तीन हो गया। फिर बोला गया ratio between the age of B three year hence, B की एज तीन साल बाद मतलब एक्स प्लस तीन, and C age four years ago, C की एज फोर ईयर्स एगो, तो तीन एक्स माइनस तीन माइनस चार, यही रेशियो दे रखा है तीन और पांच, तो यहां हो जाएगा एक्स प्लस तीन थ्री एक्स माइनस सेवन बराबर हो जाएगा थ्री बाई फाइव। तो सॉल्व करोगे हो जाएगा पांच एक्स प्लस हो जाएगा पंद्रह, यहाँ नाइन एक्स प्लस कितना हो जाएगा आप लोग का माइनस का ट्वेंटी वन, तो यहाँ हो जाएगा थर्टी सिक्स और यहाँ हो जाएगा आप लोग का फोर एक्स, एक्स बराबर कितना आ गया आप लोग का नाइन आ गया, एक्स बराबर नाइन आ गया, तो बताना है square root of the total B और ए, तो टोटल बी और ए तो तीन एक्स और एक्स मतलब हो जाएगा चार एक्स, तो चार इंटू हो जाएगा नौ, स्क्वायर रूट निकालोगे तो यहाँ हो जाएगा आप लोग का दो इंटू तीन मतलब यहाँ हो जाएगा आप लोग का छः।
तो ये आसान सवाल है, ऐसे हो जाएगा ना, कोई दिक्कत नहीं थी इसमें, कैलकुलेशन था खाली बस और कुछ नहीं। तो छः इसका आंसर आ गया, बिकॉज चार इंटू नौ थर्टी सिक्स होता है, थर्टी सिक्स का मैं रूट लूंगा तो आ जाएगा छः। ठीक है, बोलो हाँ या ना। सिक्स इसका आंसर आ गया। अगला सवाल, इसको बनाओ भाई फटाफट से। A age two five two by five of her mother age, six years from now her age mother age will be one year less than double of her age at that time, what is the present age of her. मतलब उसकी मुझे एज पता नहीं क्या रहेगी। अब ए की एज जो है वो two fifth of her mother age. देखो तुम लोग थोड़ा सा तो यार सपोर्ट किया करो, मतलब देखो जो रिपीट करने वाला होता है, आपने देखा मैंने तीन बार भी सवाल रिपीट किया है आज, बट जो रिपीट करने वाला नहीं है उसको आप थोड़ा सा वीडियो ये ना यूट्यूब पे रहेगी, ये कहीं जाने वाली नहीं है, ये अब जिंदगी भर तक यूट्यूब पे रहेगी, जब तक कि इस संसार में यूट्यूब है ना तब तक कि ये वीडियो रहेगी, ठीक है, नहीं जाने वाली कहीं भी। तो आप इसको एक बार रिपीट करके भी देख सकते हैं थोड़ा सा, <clears throat> है ना, खुद भी देख सकते हैं। जो सवाल रिपीट करने वाला नहीं है उसमें थोड़ा सा कोऑपरेट किया करो भाई, है ना। ए की एज जो है वो two fifth of her mother age, तो मदर एज हो गई और ए की एज हो गई टू फिफ्थ का मतलब है मदर अगर पांच है तो ए हो गया दो। अब six years from now her mother age will be one year less than double the age, तो यहाँ पे कुछ डायरेक्टली रेशियो का लिंक नहीं करना है तो फिर एक्स मानना पड़ेगा। तो यहाँ पे ए की एज मानी दो एक्स, मदर की मानी पांच एक्स, और छह साल बाद जो होगा वो हो जाएगा दो एक्स प्लस छह और मदर हो जाएगा पांच एक्स प्लस छह। और बोला गया है यहाँ पे क्या, सिक्स इयर्स फ्रॉम नाउ, ये होगी छह साल बाद, her mother age will be one year less than the double of her age. तो इसकी एज का डबल करोगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा आप लोग का, चार एक्स प्लस बारह आ जाएगा। तो इसकी मदर एज उसकी डबल की एज से एक साल कम है तो माइनस मदर की एज करेंगे तो माइनस करेंगे तो यहाँ आ जाएगा फाइव एक्स माइनस का सिक्स बराबर यहाँ कितना हो जाएगा आप लोग का वन। तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस का एक्स प्लस का सिक्स बराबर हो जाएगा वन, तो एक्स बराबर कितना हो गया आप लोग का पांच हो जाएगा यहाँ पे। तो मुझे बताना है what is her present age, तो प्रेजेंट एज है दो एक्स, मतलब हो जाएगा दो एक्स दो इंटू पांच मतलब हो जाएगा दस साल।
सर बैंकिंग महापैक हिंदी में है क्या? बिल्कुल बैंक महापैक हिंदी में भी है, है ना, बैंक महापैक हिंदी में भी है, लोड क्यों ले रहे हो, हिंदी में भी है, हम लोग पढ़ाते हैं ना हिंदी में। इसको देखो, बैंक महापैक बेस्ट है, मतलब यहाँ से प्रैक्टिस करो, बैंक महापैक से और प्रैक्टिस कर लो, बस दिक्कतें सारी खत्म जिंदगी की। अभी केवल रेशो हुआ है आयुषी श्रीवास्तव, ठीक है, केवल अभी ए हम लोग ने रेशो ही किया है अभी, रेशियो के बाद हम लोग जो है एज कर रहे हैं और कल करेंगे पार्टनरशिप। चलो अब इसको देखो, if 10 years are subtracted from the age of Aman and the remainder is divided by 6, then the present age of his granddaughter Asha is obtained. If Asha is 2 year younger than Shanti, whose age is 7 year, then what is Aman present age? ये तो बहुत आसान है। तो यहाँ पे देखो 10 year is subtracted from the present age of Aman, तो अमन की एज मैंने मानी x, 10 साल मैंने माइनस किया, डिवाइड किया मैंने किससे, यहाँ पे 6 से, then present age of his granddaughter Asha is obtained. If Asha is 2 year younger than Shanti, जिसकी एज 7 ईयर है, तो 7 साल से 2 साल छोटी है, मतलब हो जाएगा 5 साल, तो यहाँ हो जाएगा आप लोग का 5, x माइनस टेन बराबर यहाँ हो जाएगा आप लोग का 30, तो x बराबर कितना हो जाएगा आप लोग का 40, ठीक है, x बराबर हो जाएगा 40। बहुत अच्छा सवाल है, बनाओ। देखो पेड कोर्स से सिलेक्शन होता है, मतलब paid course without paid course आप सिलेक्शन ले सकते हैं। अभी जब मैं कल पढ़ा रहा था paid class SBI clerk mains की, तो बच्चे बोले थे कि सर मैंने जो है प्रीलिम्स के लिए नहीं पेड लिया, मैंने मेंस के लिए पेड लिया, क्योंकि मेंस सवाल या हाई लेवल सवाल आपको यहाँ पे हम डिस्कस नहीं कर पाते, बिकॉज नहीं हो सकता चीज़ें। तो मेंस जब हमारा पेड क्लास है, जो कल हमने पढ़ाया यूट्यूब पे, मतलब कल जब पढ़ाया शाम को क्लर्क मेंस का बैच, उसमें अलग अलग ही लेवल था, है ना। 700 बच्चे जुड़े हुए थे, मतलब लाइव थे, उसके बाद बहुत सारे बच्चे जुड़े हुए थे और उन लोगों ने रिकॉर्डिंग भी देखी, बताया मुझे टेलीग्राम पे, लेवल अच्छा था। तो जब अच्छा लेवल का डिस्कशन करते हैं ना, तो उसके लिए पेशेंस चाहिए, बिल्कुल रिलैक्स होकर करना होता है, तो वो यहाँ पे प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होता। इसीलिए बैंक महापैक में हमारे जो मेंस लेवल के बैच होते हैं वो चलते रहते हैं। और अभी भी मेरी आज शाम को क्लास है सेवन टू एट थर्टी, तो मैं तो बोलूँगा कि बैंक महापैक लो, बैंक महापैक यार बेस्ट है, बिकॉज यहाँ पे अकेले हम नहीं हैं आपके साथ, हम तो हैं, हमारे साथ में पूरी टीम है, बेस्ट टीम है फॉर बैंकिंग। और ये टारगेट कर रहे हो तुम लोग कि नवंबर और दिसंबर में आईबीपीएस पीओ है और आईबीपीएस क्लर्क है, बैचेज आने वाले हमारे हैं संकल्प 7.0, तो वो डेफिनेटली हेल्प करेगा आपको आईबीपीएस पीओ आईबीपीएस क्लर्क दोनों के लिए, तो बेस्ट है वो। बाकी चॉइस आपकी है, I am not forcing anyone.
मैं तो बोलूंगा गो फॉर बैंक महापैक, है ना, नॉमिनल सी प्राइस है, सिक्स प्लस सिक्स मंथ का है, बारह मंथ का बैंक महापैक है, बढ़िया ही है। अब बोला गया present age of A B C D is twenty five years, तो ए बी सी डी की एज का जो एवरेज है वो है कितना, ट्वेंटी फाइव ईयर्स में बोल सकता हूँ क्या, ए बी सी और डी, तो जो इनकी एज का सम होगा वो हो जाएगा सौ साल, बिकॉज चार लोग का एवरेज पच्चीस साल है तो इनका सम हो जाएगा सौ साल, बिकॉज एवरेज का मतलब क्या होता है, डिवाइड बाई फोर, भाई यही तो होगा ना, एवरेज का मतलब है डिवाइड बाई फोर बराबर पच्चीस साल हो गया, तो मैं बोलूंगा ए बी सी और डी कितना हो गया आप लोग का यहाँ पे सौ हो गया, हो गया। अब बोला गया sum of the age of A and B is one fifty percent of the sum of the age of C and D, तो ए और बी, सी और डी, अगर सी और डी सौ है तो ये वन फिफ्टी परसेंट बोला गया, वन फिफ्टी परसेंट मोर नहीं बोला गया, वन फिफ्टी बोला गया, तो यहाँ डायरेक्टली वन फिफ्टी होगा, तो रेशियो देखो यहाँ पे कितना हो गया, तीन और दो हो गया। अब मुझे पता है कि ए बी सी डी का सम यहाँ पे हंड्रेड है, ए बी तीन सी डी दो, तो तीन और दो पांच, पांच बराबर सौ, एक बराबर बीस, तो यहाँ पे हो जाएगा सिक्सटी, यहाँ हो जाएगा फोर्टी, मतलब बोल सकता हूं <coughs> कि सी और डी की एज का सम हो जाएगा फोर्टी, ए और बी की एज का सम हो जाएगा सिक्सटी, बोल सकते हैं। फिर बोला गया ratio of the age of B to C is three x and five x, तो बी की एज मानी मैंने तीन एक्स, सी की मानी मैंने पांच एक्स मानी। Calculate ten years later age of A if B and D are of same age, तो बी की भी एज थ्री एक्स है तो डी की भी एज हो जाएगी थ्री एक्स, तो बस बात खत्म। तो मैं यहां से एक्स की वैल्यू निकाल सकता हूं बिकॉज बी की भी एज थ्री एक्स है तो डी की भी थ्री एक्स होगी, और यहाँ पांच एक्स है तो तीन और पांच कितना हो जाएगा आठ एक्स, तो सी और डी की एज है चालीस, तो एट एक्स बराबर यहाँ हो जाएगा चालीस, तो एक्स बराबर कितना आ गया आप लोग का पांच, एक्स बराबर पांच आ गया, तो बी की एज कितना हो जाएगा पांच तीन पंद्रह, तो बी की एज होगी पंद्रह, अगर बी की एज पंद्रह है साठ में तो ए की एज कितना हो जाएगा फोर्टी फाइव, तो ए की एज फोर्टी फाइव आ गया, आंसर आ गया आप लोग का ऑप्शन नंबर ए। ये सवाल अच्छा था यार, <clears throat> नहीं नहीं ए फोर्टी फाइव आया, दस साल बाद बोला गया ना, दस साल बाद बोला गया तो फोर्टी फाइव प्लस दस करेंगे तो यहां हो जाएगा आप लोग का फिफ्टी फाइव। दस साल बाद बोला गया तो मैं फिफ्टी फाइव बोलूंगा। सवाल बढ़िया था, नो डाउट सवाल अच्छा था, मतलब मजा आया हाँ या ना, दिल से बताना अच्छा लगा कि नहीं लगा आप लोग को सवाल यार। एक बार रिकॉर्डिंग देखना, ये सवाल क्लियर हो जाएगा, है ना, क्योंकि अब वक्त कम है मेरे पास, इसको आप लोग देखिएगा, समझिएगा, एक बार रिकॉर्डिंग देखिएगा, ना हो तो बताना, मैं कल फिर से क्लास में डिस्कस कर लूंगा, ठीक है। दो सवाल दे रहा हूँ होमवर्क के लिए आप लोग को, एक सवाल आप लोग का थर्टींथ होमवर्क के लिए है और एक सवाल आप, ठीक है, एक सवाल दे रहा हूँ होमवर्क के लिए। बाकी दोस्तों हमारा ये बैच जो है ज़रूर आप ज्वाइन कर सकते हैं इसको, ठीक है। ये बैच हमारा स्टार्ट हो चुका है, एक क्लास अभी हुई है इस मेंस बैच की, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। एसबीआई क्लर्क बहुत बड़ा डिस्काउंट के साथ में आपको मिलेगा, केवल सेवन नाइन्टी नाइन का पड़ेगा ये, इवन और डिस्काउंट मिलेगा अगर आप adda247 के एप्लीकेशन से इसको परचेस करते हैं तो। बाकी दोस्तों एक इंपॉर्टेंट बात आप लोग को बता दी जाए यहाँ पे कि डबल वैलिडिटी कैंपेन जो है वो अभी भी चल रहा है, तो अगर आपने लेना है बैंक महापैक तो बेस्ट है। मैं तो बोलूँगा कि यार रिकमेंडेड बैच आपको इसमें मिल जाएंगे सारे। संकल्प हो गया, उड़ान हो गया, वॉरियर हो गया, शिखर हो गया, ये सारे के सारे बैचेस आपको अवेल हो जाएंगे इसमें। तो कुछ भी नहीं करना है आप लोग को, यहाँ पे आना होगा, विजिट करना होगा हमारे मेन पेज पे, ठीक है। नीचे आना, नीचे आना, नीचे आना, और यहाँ पे जब आओगे तो आपको यहाँ पे लाइव क्लास पे आना होगा। बात को समझिएगा, आपको यहाँ पे लाइव क्लास पे क्लिक करना होगा और जैसे ही लाइव क्लास पे क्लिक करेंगे तो बैंक महापैक दिखेगा आप लोगों को सिक्स प्लस सिक्स मंथ वाला। मैं तो रिकमेंड करूंगा सिक्स प्लस सिक्स मंथ वाला बेस्ट है, बिकॉज सिक्स पे सिक्स मंथ आपको फ्री मिल रहे हैं और एक साल के अंदर सारे एग्जाम भी आपके हो जाएंगे। तो व्यू ऑफर पे आना है यहाँ पे। व्यू ऑफर आने के बाद आप अपना मेल लिखिएगा, जो भी आपका ईमेल आईडी है या एप्लीकेशन पे जो भी आपने जिस ईमेल आईडी से लॉगिन किया हुआ है उस आईडी को लिखिएगा और कोड लगाइएगा वाई वन सेवन सिक्स, अप्लाई कर दीजिएगा। वाई वन सेवन सिक्स कोड है, अप्लाई कीजिएगा और यहाँ पे आपको ट्वेंटी एट हंड्रेड का अप्रॉक्सीमेटली पड़ेगा अगर आप Adda247 की एप्लीकेशन से परचेस करते हैं तो। विशाल, आपका पेमेंट आ जाएगा वापस, चिंता ना करें। अगर बैंक से कट गया है तो आपका पेमेंट वापस आ जाएगा, चिंता मत करो। मैं देख रहा हूँ कमेंट आपका, आपका पेमेंट वापस आ जाएगा, राइट, डोंट वरी। तो ये है। बाकी बुक्स पे भी दोस्तों अवेलेबल कर सकते हैं आप लोग। आज फ्लैट 83% का डिस्काउंट आपको आना होगा। अगर बुक्स परचेस करनी तो प्रिंटेड बुक्स पे क्लिक कीजिएगा। और बेस्ट है आप लोगों की ये वाली लेटेस्ट ए सीरीज। ओपन करेंगे जब इसको आप ओपन करने के बाद अगेन यहाँ पे अपना मतलब आपको कोड लगाना होगा, बता दे रहे हैं। यहाँ पे व्यू ऑफर पे आइएगा और व्यू ऑफर पे आने के बाद आपको अपना ईमेल लिखना, जो भी आपका ईमेल आईडी है, और ईमेल आईडी लिखने के बाद आपको यहाँ पे कोड लगाना होगा Y one seven six S. S code से डिस्काउंट मिलेगा मैक्सिमम, ठीक है। सात सौ उन्नीस रुपए की बुक्स मिलेंगी ये वाली, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि अच्छा लगा होगा आपको आज का session. Take care, thank you so much. अपना ख्याल रखना, ख्याल रखो, खुश रहो, मुस्कुराते रहो। लव यू ऑल, एंजॉय। और कल करेंगे पार्टनरशिप, है ना। चलो, take care, thank you so much and enjoy. Bye, love you all, thank you so much.